दोस्तों, इंडियन फिल्म इंडस्ट्री में ऐसी कई फिल्में हैं जिनमें एक्टिंग करके कई सारे एक्टर्स अपना करियर चमका चुके हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि एक ऐसा अभिनेता भी है जिसकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी या कहें तो सबसे बड़ी हिट फिल्म उसके करियर को ले डूबी। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने चैनल bollywood Unboxing में। दोस्तों, आज जिस अभिनेता की हम बात करने वाले हैं उनका नाम है vikram makandar. दोस्तों, actor vikram makandar का जन्म कर्नाटक के हुबली में इकतीस मई उन्नीस सौ सैंतालीस को हुआ था। उनका रियल नाम था मोइनुद्दीन शाह। उनके पिता हुबली के जाने माने व्यक्ति थे और कई मकान उन्होंने लोगों को किराए पर दे रखे थे, सो सरनेम भी बन गया मकानदार। दोस्तों, vikram makandar को नाम विक्रम फिल्मों में आकर मिला। उनकी पहली फिल्म थी मनोज कुमार और वहीदा रहमान अभिनीत पत्थर के सनम, जो कि साल उन्नीस सौ सरसठ में रिलीज हुई। इस लिहाज से देखा जाए तो विक्रम काफ़ी पुराने कलाकार हैं। दोस्तों, इसके बाद विक्रम ने कई फिल्मों में अभिनय किया, जैसे बेईमान, फिर कब मिलोगी, कॉल गर्ल, जब अंधेरा होता है, दो चट्टाने, जवानी की भूल, मुक्ति, दासी, जानी दुश्मन, प्रेम बंधन, संकोच, स्वामी, सितम, चरणदास और आदमी सड़क का। दोस्तों, अभिनेता विक्रम ने अनिल कपूर के साथ भी कन्नड़ फिल्म पल्लवी अनुपल्लवी में काम किया था, जिसमें विक्रम के सामने laxmi को कास्ट किया गया था और यह फिल्म डायरेक्टर मणिरत्नम के करियर की पहली फिल्म थी। दोस्तों, इन दर्जन भर फिल्मों से बढ़कर एकमात्र विक्रम की as a solo hero film है और सुपरहिट फिल्म है। फिल्म का नाम था Julie. जी हाँ दोस्तों, वही आइकॉनिक फिल्म Julie जिसका गाना दिल क्या करे जब किसी से किसी को प्यार हो जाए। भारत में शायद ही हिंदी गाना सुनने वाला ऐसे कोई युवा हो जिसने कभी ये गाना गुनगुनाया नहीं हो। दोस्तों, दरअसल साल उन्नीस सौ चौहत्तर में मलयालम लैंग्वेज में डायरेक्टर के एस सेतु माधवन ने एक रोमांटिक ड्रामा फिल्म बनाई। फिल्म का नाम था चट्टाकारी। इस फिल्म में उन्होंने एक्टर महेश शर्मा के साथ में अभिनेत्री के तौर पर laxmi को कास्ट किया था। फिल्म सुपरहिट रही तो इसे हिंदी में बनाने की भी बात चली। हिंदी में इसे विक्रम और मलयालम फिल्म वाली अभिनेत्री laxmi के साथ बनाया गया। फिल्म के सहायक कलाकार लिए गए उत्पल दत्त, नादिरा, ओम प्रकाश, रीता भादुड़ी, जलाल आगा, राजेंद्र नाथ, अचला सचदेव और Sridevi as a child actress.
हो सकता है चलते चलाते गलती से मेरा हाथ मेम साहब के फ्रॉक को लग गया होगा।
कल रात जो हुआ वो फिर नहीं होना मांगता।
वो हमारा माफक प्यार नहीं कर सकता है। वो तुमको खाएगा, चबाएगा, चूसेगा और एक दिन सूखा हड्डी का माफक उठा के फेंक देगा, समझा? हम तुम्हारा साया है मैन, तुम जिधर जिधर जाता है हम पीछे पीछे आता है।
क्या हुआ? Tell me, I'm your mother.
तुम्हारे हर सवाल का जवाब देना पड़ेगा।
मैं What? तुमने क्या किया? अपने जात का, अपने रंग का और कोई जानवर नहीं मिला तो तुम जाओ।
मम्मी, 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 मेरा बच्चा यतीम नहीं है। मैं जहाँ जाऊंगी मेरे साथ जाएगा, जहाँ रहूंगी मेरे साथ रहेगा।
जूली, जो प्यार करते हैं वो जहर भी पी जाते हैं।
दोस्तों फिल्म जूली एक अनएक्सपेक्टेड सुपरहिट मूवी थी और इसको हिंदी भाषा में हिट कराने का श्रेय जाता था इसके कमाल के म्यूजिक को। दोस्तों म्यूजिक डायरेक्टर राजेश रोशन ने उस दौर में एक से बढ़कर एक फिल्म के गाने बनाए और उनका म्यूजिक भी दिया। और तो और हिंदी फिल्मों में पूरा गाना इंग्लिश में रखने का और उसे बनाने का श्रेय भी राजेश रोशन को ही जाता है। दोस्तों अभिनेता विक्रम ने जिस तरह दूसरी फिल्म में साइन की थी, ठीक उसी तरह जूली को भी साइन किया था। विक्रम को कभी भी ये भरोसा नहीं रहा कि जूली इतनी बड़ी हिट साबित होगी। विक्रम के हाथ इस फिल्म से कुछ भी नहीं लगा, यहाँ तक कि विक्रम को बाद में फिल्मों के ऑफर आने भी बंद हो गए। दरअसल फिल्म जितनी बड़ी हिट थी उतनी बड़ी विक्रम की भूमिका इस फिल्म में नहीं थी। देखा जाए तो फिल्म जूली इसके टाइटल की ही तरह हीरोइन के आसपास बुनी गई एक फिल्म थी। नायक के पास इस फिल्म में करने के लिए कुछ भी नहीं था। इस फिल्म में नायक की जगह तो नायक के पिता हीरो लग रहे थे, जो रोल उत्पल दत्त ने निभाया था। दोस्तों फिल्म जूली रिलीज होने के बाद विक्रम को काफ़ी मुसीबतों का सामना करना पड़ा था। जूली में उनके रोल को देखते हुए उन्हें कई फिल्मों से हटा दिया गया। जूली की रिलीज से पहले विक्रम ने बीस फिल्में साइन की थी और जूली के रिलीज होने के बाद में उनके पास एक भी फिल्म नहीं थी। इसीलिए कहते हैं कि एक एक्टर के लिए एक गलत कदम ही काफ़ी होता है। दोस्तों इतनी बड़ी हिट देने के बाद भी अभिनेता vikram makandar आज भी इस फिल्म को लेकर पछताते हैं कि ये फिल्म उन्होंने उस समय क्यों की। दोस्तों इस फिल्म से विक्रम के अलावा बाकी कलाकारों को काफ़ी फ़ायदा हुआ, जैसे यह फिल्म श्रीदेवी और रीता भादुड़ी की डेब्यू फिल्म थी और इसे एक विडंबना ही कहा जाएगा कि इस फिल्म से डेब्यू करने वाली इन दोनों हीरोइनों की मृत्यु एक ही साल यानी कि दो हज़ार अठारह में हुई थी। दोस्तों म्यूजिक डायरेक्टर राजेश रोशन के करियर की यह शुरुआत दौर की फिल्म थी। राजेश रोशन ने इस फिल्म से बेस्ट म्यूजिक डायरेक्टर का अवार्ड जीता था और ठीक इसके पच्चीस साल बाद साल दो हज़ार में उन्होंने फिल्म कहो ना प्यार है के लिए फिर से यह अवार्ड एक बार जीता। दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ साथ हमारे चैनल bollywood Unboxing को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।